कांग्रिस पार्टी के महादीवेशन की दुरान हर एक नीताओ को अपनी बात रखने का मौका मिला लगबग और कनिया कुमार का जो दियावा भाशन है वो तो च्छा गया है पूरी तरीके से बी جे पी को जिस तरीके से या लपीटा है अपने बाशन के धौन कानिया कुमार की तारीफ कर रहे भारत जो यात्रा के दौरान कनिया कुमार कादम से कदम मिला कर चलते हैं आए जा रहे हैं कि उनको ज्यादा बड़े पत के साथ आगे किया जा सकता है क्यूंकि राहूल के साथ सत कनिया कुमार की छवी बदली है लेकिन कांग्रेस पार्टी के महा दिवेशन के दुरान दाइपूर में जिस तरीके से कनिया कुमार ने भाशन दिया वो सब चोका देन वाला और यह बात भी तहए कनिया कि इन बातों को सुनकर बीजेपी के कई नेता हैरान भी हो गए होंगे तो सुने कनिया कुमार का यह पूरा दमदार भाशन दोस्तों सबसे पहले मैं एक नौजवान होने के नाते भारतिया राष्टिया कॉंग्रेस की जो मौजूदा संसोधन किया है कि पार्टी प्रतिनधित्यु में हर एक अस्तर पर पचास वर्ष से कम उम्र के विक्ति को पचास प्रतिसक तक सीट जो आरक्षित किया गया है मैं इस देश के नौजवानों के बिहाफ पर भारतिया राष्टिया कॉंग्रेस को कोटी-कोटी धन्यवाद कर समझता हूं कि दोस्तों मैं समझता हूं कि एक महतपूर्ण रेजिलूशन है महतपूर्ण रेजिलूशन इसलिए है कि आप सब जानते हैं कि भारत दुनिया का सबसे नौजवान देश है दुनिया का हर पाचवा नौजवान कोई न कोई भारतिया है ऐसे वक्त में देश की दशा क्या होगी देश की राजनीती क्या होगी समाज का स्वरूप क्या होगा और हमारे आने वाले भविस्थ का मुस्तक्बिल क्या होगा इसको इस देश का नौजवान त्या करेंगे कॉंग्रेस पार्टी ने इस बदलाव को महसूस किया है उसके लिए हम अपने बरिस नित्रित को बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं दोस्तों आज जब राइपूर में देश की सबसे पुरानी पार्टी उसका पचास जिवा महादिवेशन हो रहा है तो हमारे सामने कुछ महत्पुर्न सवाल हैं और उन्हीं महत्पुर्न सवालों पर चर्चा करने के लिए यह हमारा डिसकसन हो रहा है यह प्लेनरी सेशन हो रहा है और यहां मैं आपके बीच मौझूद हूँ हमारे देश के एकॉनमिक आर्थिक और राजनितिक रेजिलूशन क्या होना चाहिए उसके संबंध में कुछ बातें रखने के लिए सबसे पहली बात तो हमको यह समझना चाहिए देश की अर्थ विवस्था देश के लोगों को अज नजर अंदाज करके नहीं चल सकती है कोई भी ऐसी आर्थिक नीती जिसमें देश के लोगों को नज़र अंदाज किया गया है वो आर्थिक नीती देश की आर्थिक नीती नहीं हो सकती है और आज हम जिस मोर पर खड़े हैं हम देख रहे हैं कि नारा देश का लगाया जाता है नाम देश का लिया जाता है और तिज स्चिधा सवाल है इस देस के हुकमरानों से। कॉंगेसी पार्ठी का एक काम आमकारिकड़ता होने के चलते। कि यह कौन सी यही निती है जिए देस गरीव हो रहा है। हमारा आर्थिक आंकरा हमको बताता है कि देश में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी है आज के वक्त में कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जहां बेरोजगारी सर्चर करके बोल नहीं रही है आप तमाम सरवे उठा करके देख लिजिए लगातार अमीर और गरीब की खाई बरती जा र रहा है वैसी परिस्थिती में जो देश की संकल्पना है जिसको महात्मा गांधी ने देखा है जिसको मौराना अबुलकलाम आजाद ने देखा है जिसको सुवास चंद्र बोश ने देखा है जिसको स्रीमत इंद्रा गांधी ने देखा जिसको चड़्या राजीव गांधी है तो आप मुझे बताइए कि देश कैसे गरीब हो रहा है और देश के दो-चार पूंजी-पती कैसे अमीर हो रहे हैं यह कौन सी यह जादू की छड़ी है जो मौझूदा सरकार चला रही है आप मुझे बताइए कि आम आम लोगों की आमदनी घटी जा रही है और देश के एक-दो पूंजी-पती दुनिया के अमीरों की सूची में जाकर के सुमार हो जाते हैं मैं यह यह बात अस्पस्ट कर देना चाहता हूं हमारी पार्टी अमीरों के खिलाफ नहीं है हमारी हमारी पार्टी पूझी पतियों के खिलाफ नहीं है हमारी पार्टी उद्योग धंधों के खिलाफ नहीं है हमारी पार्टी उद्योग पतियों के खिलाफ नहीं है लेकिन हम ऐसा देश नहीं चाहते हैं जहां आम लोगों के पास रोटी नहीं हो और प्रधान मंत्री के पास च जार करोड का भिमान हो हम ऐसा देश नहीं चाहते हैं कि इस देश के आम लोगों के हाथ में सिख्षा नहीं हो कलम नहीं हो स्लेट नहीं हो कंप्यूटर नहीं हो मोबाल नहीं हो और इस देश की जो सरकारी संपत्तियां हैं बी एसेनल बी एसेनल के बारे में क्या कहा गया बी एसेनल के बारे में कहा गया बी एसेनल का मतलब होता है भाई साहब नहीं लगेगा अरे भाई साहब नहीं लगेगा तो आप मुझे पताईए कि जी ओ धन धना धन कैसे करेगा यह सवाल आज इस देश के सामने ख़ड़ा है सरकार क्या करेगी यह सवाल में पूछना चाहता हूं इस देश के नीति निर्माताओं से कि अगर एयर इंडिया नहीं होगा जब देश में नहीं होगा एयर इंडिया तो आप बताईए क्या करेंगे जोतिरादित सिंधिया जब एयर इंडिया नहीं होगा जब रेलवे नहीं होगा जब बीए सेनल नहीं होगा तो मैं कहता हूँ कि इस देश में मंतरी की क्या जरूरत है जब देश में जनता नहीं होगी तो फिर इस देश में सरकार की क्या जरूरत है जब देश में श्कूल नहीं होगा, अस्वताल नहीं होगे, सरके नहीं होगी तो आप मुझे बताईए कि फिर संसत की क्या जरूरत है इस देश की जो पूरी की पूरी संकल्पना है उस संकल्पना को आज एक बार फिर से कॉंग्रेस के राष्टिय महादिवेशन में पुनर विचारित करने की जरूरत है देश का मतलब होता है देश में रहने वाले लोग डीडी नेशनल पर एक कारिक्रम आया करता था नहरु जी की किताब है डिस्कबरी ओफ हिंडिया डिस्कबरी ओफ हिंडिया के एपिसोड में नहरु जी आम लोगों से पूछते हैं कि बताईए कौन है भारत माता किसको भारत माता कहते हैं भारत माता इस देश में रहने वाले लोग हैं जब हम भारत माता की जय बोलते हैं तो भारत माता की जय बोलने का मतलब है इस देश के 140 करोर लोगों की जय और 140 करोर लोगों की जय का मतलब है कि 140 करोड लोगों के हाथ में पढ़ाई हो 140 करोड लोगों के हाथ में काम हो 140 करोड लोगों के लिए रोजगार की विवस्था हो 140 करोड लोगों के लिए इलाज की विवस्था हो 140 करोड लोगों के लिए चलने के लिए सरकें हो गारियां हो रेलवे हो हवाई जहाज हो और आपने देखा कि देश में कुछ लोग लोकतंत्र को अपनी बपौती समझ लिए हैं अभी जब मैं हवाई जहाज की बात कर रहा था तो मुझे दिल्ली एयरपोर्ट याद आ गया दिल्ली एयरपोर्ट पे भारी जो है सिकुरिटी फोर्फ आई थी हमारे एक नेता को गिरफतार करने के लिए तो मैं दिल्ली में बैठे हुए हुक्मरानों को इस महाधिवेशन के माध्यम से कहना चाहता हूं आपको मालूम नहीं है भारतिया राष्टिये कॉंग्रेस का इतिहास आपके पुर्खों ने जिन अंग्रेजों से डढ़ेंगे ना आपकी गोलियों से डढ़ेंगे भारतिया राष्टिये कॉंग्रेस इस देश की पार्टी है और इस देश के हकुक के लिए लड़ती रहेगी इस बात को याद रखिएगा और आज के समय में जो आर्थिक लूट की नीतियां चल रही है कि प्राइवटा सब्सक्राइशन समख बाइशन आफ प्राफिट और सुचला ये समफ ल्स इस पाईता होगा तो अदानी का और नुक्सान होगा तो एलाइसी का ये हम नहीं चलने देंगे इस बात को आप याद रखिएगा अँफैन का तो पधनान मंद्री जी के दोस्त का और नुक्सान ह तो इस देश के आम लोगों का पैसा जो SBI में पढ़ा हुआ है उसका यह हम नहीं चलने देंगे इस बात को याद रखिएगा इसी लिए हमारा political और economic resolution यह है कि भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस इंडियन Constitution का safe guard है हम इंडियन Constitution के पहरेदार हैं हम इंडियन Constitution के असली चोकीदार हैं इस बात को याद रखिएगा और इंडियन Constitution इस बात को रिजॉल्व करता है we the people of India और यह जो we the people of India है इसमें इस देश में रहने वाले वो तमाम लोग चाहे हिंदू हो मुसल्मान हो सिख हो इसाई हो जैन हो पार्सी हो बुद्धिस्ट हो या वैसे भी लोग जो किसी धरम को नहीं मानते हैं वो सब भारत के लोग हैं और उनके हकुक के लिए उनके अधिकार के लिए कल्यानकारी राज की अवधार्मा को बचाय रखने के लिए बारतिय राष्टिय कॉंग्रेस संघर्स करेगी और यही जो पॉलिटिकल रेजिलूशन है कि हम देश के लोगों के बुनियादी सवालों के लिए रोजी रोटी कपरा मकान सिक्षा स्वास सरक बिजली पानी और इस देश के सं आप तमाम सम्मानित मंच और आप तमाम प्रतिनिधियों का एक बार पुना स्वागत करते हैं अपनी बात में खत्म करनेंगा शुक्रिया इनकलाब जिंदाबाद जै हिंद जै भारत जै कॉंग्रेस देखा आप सभी ने किस तरीके से कनिया कुमार ने एक एक करके सभी बा कुमार ऐसे बड़े नेता शाबित होंगे आगे आने वाले वक्त में कि जिसमें कांग्रिस पार्टी की छवी बदलने का किस्मत बदलने का दमखम हो क्योंकि राहूल गांदी दो बार लोकसभा चुनाब में अपनी किस्मत आजमा चुके हैं दोनु बार उनको निराशा हा अब कांग्रिस पार्टी से बहुत उमीद है कि आसे तरह नेता को रोकने के लिए कुछ बड़े फैसले लेती नजर आए बनेरे चनल के साथ ऐसी और तमाम जानकारियों के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद